इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरिर्णेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का मुह, गले, योनी और शरीर के अन्य हिस्सों जैसे की नाखूनों और पैर की उंगलियों के फंगल इंफेक्शन के इलाज में किया जाता है। यह कवक कोशिका जिल्ली को नश्ट करके कवक को मारता है जिससे कवक का विकास रूख जाता है। सरफैस और टेबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार लिया जाना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए और भोजन के साथ और भोजन के बिना लिया जा सकता है। डोस और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेगा कि किस कंडीशन के लिए आपका इलाज किया जा रहा है। कभी कभी यह इस्तेमाल और इस्तेमाल न करने के चक्रों में होगा। अधिक्तम लाप राप्त करने के लिए दवा को सटीक अंतरालों के बाद ले तथा प्रिस्क्रिप्शन पूरा होने तक इसे लेते रहें। भले ही आपके लक्षन कुछ दिनों के बाद सही हो जाएं। अगर आप इलाज को समय से पहले रोकते हैं तो इंफेक्शन वापस आ सकता है और अगर आप खुराक लेना भूल गए हैं तो आप अपने इलाज के जोखिम को बढ़ा सकते हैं जो आगे के उपचार के लिए प्रतिरोधक हैं। अगर आपका संक्रमन ठीक नहीं होता है या स्थिती और खराब हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसे लेने के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद तक एंटासित से इलाज लेने से बचें। इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में पेट में दर्द, सिर्दर्द और मिचली आना शामिल हैं। आप इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं। दवा लेना बंद कर दें और यदि आपको अलजिक रियेक्शन के लक्षन जैसे दाने, होंट, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या, चक्कर आना और मिचली आना महसूस हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आप प्रेगनेंट हैं, तो डॉक्टर की सलाह के बिना सरफेजो टेबलेट न लें। तक गाड़ी या मशीनों को न चलाएं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें।